हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे Dr darbesh के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे से होंगे और अपना ख्याल रखते होंगे। आज जो मैं आपको टिप्स देने वाला हूं वो दोस्तों दांत संबंधित है। अक्सर के लोगों को दांत की समस्या बहुत देर में पता चलता है, मगर पहले से साइन एंड सिम्टम्स आता रहता है, जैसे कि gum bleeding होना, स्मेल आना, पस आना, पस की स्मेल आना, खाते समय कहीं कहीं खाना रुक जाना, ये सब धीरे धीरे आगे चल के हमारे दांत को जड़ से ख़त्म कर देता है। तो पहले भी मैंने कई टिप्स आप लोग को दिया हूँ, आशा करता हूँ कि आप लोग उसका फ़ायदा उठाते होंगे। Dr darbesh दांत का वीडियो अगर आप सर्च करोगे तो आपको ये वीडियो मिलेगा। आज जो खास वीडियो है दोस्तों, इससे आपको तीन चार लाभ होगी। पहला, अगर आपको ब्लीडिंग प्रॉब्लम है या फिर मसूड़े में सूजन रहती है या पस बनती है और स्मेल रहती है, ये चार चीज़ में ये टिप्स आपको दोस्तों फ़ायदा देगा। अगर आप रोज़ाना इसको इस्तेमाल करते हो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दूसरी बात है, अगर डीप कैविटी भी अगर आपकी बनती है या बन रही है, 20-30% 40% तक अफेक्टेड हो चुका है, तब भी दोस्तों उसमें भी ये लाभकारी है। इसका दोस्तों इस्तेमाल कैसे करनी है, आपको लेनी है कम से कम आधे चम्मच से ज़्यादा हल्दी, चाहे कच्चा हल्दी का पेस्ट हो या अगर अच्छे क्वालिटी का हल्दी का पाउडर आपके पास अवेलेबल है, एक गिलास पानी में डाल के अच्छे से इसको उबाल लें। जब ये उबल जाए तो दोस्तों इसमें सेंधा नमक कम से कम आधा चम्मच उसमें डाल लें और उसको मिला लें। इससे आपको दोस्तों करनी है गार्गलिंग, प्रॉपर इससे कुला करनी है। दिन में कितने बार करनी है? दो बार तो कम से कम करनी है, या फिर हर खाना खाने के बाद आपको एक बार करनी है। मॉर्निंग में आप उठते ही इससे दोस्तों कुल्ला करें, और अगर ज़्यादा समस्या है तो ब्रेकफास्ट के बाद भी एक बार कुल्ला करें, लंच के बाद एक बार ही करें, फिर रात में डिनर के बाद एक बार ज़रूर करें। बाहर अगर कहीं जाते हो तो थर्मोफ्लेक्स में भर के भी आप लेके जाके ऑफिस वगैरह में या कहीं अगर बाहर गए हो तो वहाँ भी इससे कुल्ला दोस्तों कर सकते हो। तो दो बार से शुरू करके हम लोग चार बार तक इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फ़ायदा क्या-क्या होगा दोस्तों, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ये सारी जो चार पांच तरीके का समस्या है ये ठीक हो जाता है।
इसमें एंटीसेप्टिक, एंटीबायोटिक, एंटी इंफ्लेमेटरी सारी गुण दोस्तों पाया जाता है। थोड़ा से भी अगर उसमें आपकी कहीं पे भी इन्फेक्शन है, वो इन्फेक्शन दोस्तों बिल्कुल खत्म हो जाएगा बिना किसी भी तरीके का मेडिकेशन के, यानी आपको एंटीबायोटिक वगैरह ना लेके भी बहुत सारी समस्या का समाधान हो जाएगा। दूसरी बात है, जिनका Pyria का समस्या बहुत पुरानी है उनको ये दो तीन महीना अगर लगातार इस्तेमाल कर लें तो दोस्तों Pyria का प्रॉब्लम बिल्कुल जड़ से खत्म होगी। जब ये खत्म हो जाए तो इसको रोकना नहीं है, कम से कम सुबह शाम तो इससे कुल्ला आपको करनी है। नमक कुल्ला तो मैं पहले भी बताया हूं कि दिन में चार पांच बार अगर कोई नमक का कुल्ला करता है तो उससे उसकी समस्या समाधान हो जाती है। आज मैं सेंधे नमक के साथ जो हल्दी का प्रयोग दोस्तों आपको बताया, ये बहुत ही टाइम टेस्टेड चीज़ है और बहुत ही कारगर है दोस्तों। आप करोगे, अगर आपको फायदा होता है कमेंट बॉक्स में आके जरूर डालें, जिससे कि बाकी लोगों को भी दोस्तों मोटिवेशन मिल जाए। सेकंड जो चीज़ आपको मैं कहना चाहूँगा वो है, किसी कारण से दांत आपका बिल्कुल खराब हो जाता है और कई लोगों को दोस्तों डेंटिस्ट का चक्कर लगाना भी पड़ता होगा, कई बार आपको रूट कैनाल भी करना होता होगा या फिर उसमें कैपिंग आपको करने के लिए डॉक्टर बताते होंगे और कैपिंग आप करते होंगे। यहाँ पे मेरा एक सवाल है, ये चीज मुझे कई लोग व्हाट्सएप में दो चार साल में मेरे ख्याल में कई लोग ये मेरे से शेयर किए हैं, तो ये बात आज मैं आपके सामने रख रहा हूँ। कभी भी डॉक्टर के पास आप जाते हो, कैपिंग वगैरह कराते हो, तो जो क्वालिटी ऑफ कैपिंग आपको कहते हैं कि ये कैप का दाम आठ हज़ार है, उसका दाम पंद्रह हज़ार है, उसका दाम पच्चीस हज़ार है, फिर आप एक अपने हिसाब से कैपिंग कराते हो। यहाँ पे डॉक्टर को दोस्तों आपको एक दो बात जरूर पूछनी चाहिए, शायद आप पूछते नहीं होगे, ऐसे ही कैपिंग करा के आ जाते होगे। और कोई भी डॉक्टर आपको जो लैब से बनाता है वो उसका कैसे वो बनाया गया है और उसकी कॉस्ट एक्चुअल कितनी होनी चाहिए, सब के बारे में डिटेल्स आपको बताते नहीं है। तो आप उनको डिमांड करें कि इसका सर्टिफिकेट दें, जिससे कि ये कैप क्या क्वालिटी का है और कितना समय के लिए लास्टिंग करेगा, ये लिखित होनी चाहिए। हम लोग मांगते नहीं है इसलिए उनको देना नहीं पड़ता है। अब कौन आठ हज़ार का है कैसे जानोगे, कौन पंद्रह हज़ार का कैसे जानोगे, कौन पच्चीस हज़ार का है आप कैसे जानोगे। तो लैब का सर्टिफिकेट जरूर आप डिमांड करें अपने डेंटिस्ट से, जिससे आपके पास वो रहे तो आप उसको दिखा के कह सको कि भाई ये गारंटी समय था, क्यों खराब हुआ। एक दूसरी बात है, हमने जो क्वालिटी के लिए पैसे दे रहे हैं वो पैसे में हमें वो चीज़ मिला है या नहीं मिला है, ये लिखित होनी चाहिए। तो ये जानकारी आपको बताया। अगर कोई डेंटिस्ट आपको देता है तो भी जानकारी आप हमें शेयर करें व्हाट्सएप या कमेंट बॉक्स में, या फिर मांगे आप डॉक्टरों को, आपकी अधिकार के अंदर भी दोस्तों जाता है। पहली बात तो अगर ये दोस्तों ये प्रयोग आप करते रहोगे, डेंटिस्ट के पास आपको जाना नहीं पड़ेगा। जाते हो तो फिर आप अपना अधिकार का पूरा इस्तेमाल करें और हर चीज के क्वालिटी को दोस्तों फिक्स्ड करें और आप उसको डिमांड करें जिससे कि आपको पेपर भी मिले कि आपके साथ साथ। दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करने के पहले कहना चाहूंगा कि जो किताब है मेरी my health in my hand, इसमें बहुत सारा अच्छे टिप्स होते हैं, आप इसका इस्तेमाल करें, घर बैठ के ही स्वयं अपना सारी बीमारियों का इलाज कर सकें। My health in my hand एक किताब आपको ऑनलाइन अमेज़न पे मिल जाएगा, हिंदी अंग्रेजी दोनों लैंग्वेज में है।
इसको लाएं और इक्यावन से ज़्यादा बीमारियों को घर बैठ के दोस्तों सॉल्व करें। तो ये हल्दी का प्रयोग सेंधा नमक के साथ। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।